कोई आपको बलाएके या फुसला कर या कोई जो जबर्दस्ती या कोई दवाब में या कोई किसी प्रकार से भी कोई किड्नाप करके तो आपको नहीं लेकर आया कि जब कोट पर इस करने के लिए जब लड़का और लड़की जसाब के सामने जाते हैं तो लड़की के वहाँ चाई किया को सबक्तुम कर सके हैं और कि मखेरे 몸 करने अइसे के साथ मुझकूट से यह जो आपकी शादी हो रही है आप इनको जिनके साथ शादी कर रहे हैं नमस्कार दोस्तों विशाल शर्मा कोटमारी ओफिस में आज आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और आज की जो मेरी दोस्तों वीडियो है इसमें आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जब को किस प्रकार से क्या-क्या प्रशन लड़की से पूछे जाते हैं और वो किस उसकी प्रकरिया क्या होती है कितना वहां पर समय लगता है तो आईए दोस्तों शुरूबात करते हैं जैसा कि बहुत सारे कपल्स ने मेरी से पूछा था कि सर आप इस वीशे के ओपर आप वीडि कर्वानी लिए जब आप जस्वा सामें जाते हैं तो सबसे पहले दोस्तों लड़का और लड़की उन दोनों से उनकी डेट अल बर्ध ज़ो उनकी जनमतिही होती एक वह कनफर्म करते जैसा कि आपका आधार काड आपका दोनों का आयू का प्रमानपत्र जैसे आयू का प्रमानपत्र में जो आप अपना या तो जनम प्रमानपत्र देते हैं या आपका दर्समी क्लास का सर्टिफिकेट या पैन काड या ड्राइविंग लाइसेंस या आपका पासपोर्ट तो इ जिससे कि जस्साब यह सुनिश्चित कर सकें, कि लड़का और लड़की दोनों कानूनी रूप से शादी करने के लिए योगे हैं, और इनके डॉकुमेंट्स में जो डेटो बर्थ लिखी है, और जो डेटो बर्थ जो जनमतिति आप बताते हैं, वो दोनों सेव होनी चाहिए जिससे कि जस्साब यह सुनिश्चित कर सकें, कि आप कानूनी रूप से आप शादी करने के लिए योगे हैं, तो एक तो दोस्तो यह चीज हो गई, कि जस्साब लड़का और लड़की दोनों से आपकी जनमतिति जरूर कंफर्म करते हैं, आपका नाम कंफर्म करते हैं, या किसी प्रकार से भी कोई आपको बैलाएके या फुसलाकर, या जोल जबरदस्ते या दवाब में, या किसी प्रकार से भी कोई किड्नाप करके तो आपको नहीं लेकर आया, तो जब जसाब जब लड़की के द्वारा दिये गए बयान से पूरी तरीके से संतुस्थ हो जाते हैं और लड़की जब अपने बयान सही जसाब को देती है और जसाब को लगता है कि हाँ लड़की के जो बयान है वो बिलकुल ठीक है और उसके हिसाब से जब ज़साब संतुस्ट हो जाते हैं तभी आपकी कोट मारिज हो पाती है और तभी दोस्तों आपकी कोट मारिज का और आपकी मारिज के रेजिस्टेशन का सर्टिफिकिट आपको मिल सकता है तो इसलिए जब भी आप जसाब के सामने जाएं अपनी कोट महरीज करने के लिए तो आप बिलकुल निडर होकर बिलकुल आत्मभिश्वास के साथ में जो भी आपकी डेटेल्स है जो आपका जसन नाम, आपका फादर नेम, आपकी डेटो बर्त, आपका एडरस तो जो भी जसाव अगर आपसे प्रशन पूछते हैं तो बिल्कुल आपको दोस्तो बहुत अच्छी तरीके से आपको उनको बताना चाहिए जिससे कि जसाव जो है आपके सवाल जो आपके जवाब है उनसे वो संतुस्ट हो सकें अब कई वार होता क्या है कि जसाव अगर जनतिति मालूम करते हैं तो गलती से लड़का या लड़की कभी कभी गलत जनतिति है उनके मूंसे निकल जाती है तो इस वज़े से कभी-कभी आपको परशाणी हो सकती है तो इसलिए जब भी अगर जस्साप के सामने आप जाएं शादी करने के लिए तो आप जो जस्साप प्रश्ण आप से पूछें उनके बिल्गुँश सही उत्तर आपको जस्साप को देने चाहिए जिससे कि आपको किसी प्रकार की भी आपको परशाणी ना हो तो दोस्तो जैसा कि काफी सारे कबल्स मेरे से पूछ रहे थे इस विशे के उपर इस टॉपिक के उपर कि लड़की के ब्यान किस प्रकार से होते हैं तो आज की दोस्तो वीडियो में आज मैंने आपको यह बताया है जिसका आपको जवाब सही नहीं मिल रहा कोट मारीज से संबन्द है तो आप दोस्तो कमेंट सेक्षन में आप लिखे हमारे द्वारा उसके उत्तर आपको जरूर दिये जाएंगे और यदि कोट मारीज ओफिस से आप अपनी शादी करने की प्रिकरिया के बारे में अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो सुबह 10 वजे से लेके शाम को सिर्फ 7 वजे तक आप मेरे इस मोबाइल नंबर पर कॉल करके आप जानकर रिप्टाप कर सकते हैं तो दोस्तों जैसा कि बहुत सारे कपल समसे पूछते हैं कि सरी आपको आपको आफिस काम पर है वांडमेंड जरूर ले ले तो दोस्तों इसी प्रकार आप कोट मरी ओफिस के ऊपर आप अपना प्यार बनाए रखिए इसी प्रकार आप हमारे साथ बने रहिए हम जल्द आएंगे दोस्तों एक नए वीडियो के साथ और एक नए उत्तर के साथ जो कि आप हमसे प्रश्न पूछते हैं और जल्द आप से मुलाकात होगी तो यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यपाइब ठाला आपका विए झालाद ईया